हेलो दोस्तों, INDIAN OIL या आईओसीएल के results आए हैं। Results के साथ साथ बोनस भी declared किया है आईओसीएल ने, उसके बारे में बात करेंगे, dividend के बारे में बात करेंगे, results और मार्जिन, इन सब के बारे में दोस्तों डिटेल में हम इस वीडियो बात करने वाले हैं। शुरुआत करते हैं बोनस के साथ। INDIAN OIL ने जो बोनस दिया है वो है वन इस टू टू के रेशियो में बोनस। अब इसका मतलब क्या है दोस्तों? फॉर एग्जाम्पल आपके पास दो शेयर है INDIAN OIL के, तो आपको एक शेयर मिलेगा। अगर आपके पास 100 शेयर है, 100 शेयर है, तो आपको बोनस में और 50 शेयर मिलेंगे। That means 100 plus 50, 150 share. For example आपके पास 60, 60 शेयर है तो आपको 30 शेयर मिलेंगे, तो 60 प्लस 30, 90 शेयर। तो उस हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हैं, बहुत ही इजी कैलकुलेशन है दोस्तों। तो बोनस वन इस टू टू के रेशियो में आया है, लेकिन अब आपको प्रश्न हो सकता है कि क्या हम अभी स्टॉक खरीदे तो हमको बोनस मिलेगा? तो उसका उत्तर बिल्कुल अभी फिलहाल हाँ है, क्योंकि जो रिकॉर्ड डेट है वो है जुलाई 1 की। तो रिकॉर्ड डेट तो अभी बहुत दूर में है, तो बोनस जो भी रिकॉर्ड डेट से पहले जिनके पास भी शेयर होगा तो उनको बोनस मिलेगा वन इस टू टू के रेशियो में। सपोज आपके पास 40 शेयर है तो आपको 20 शेयर मिलेंगे, तो आपको 60 शेयर मिल जाएँगे। तो ये बोनस की बात रही। अब बोनस के बाद dividend की बात, तो INDIAN OIL ने फाइनल dividend दिया है थ्री रुपीज सिक्सटी पैसा का, लेकिन बोनस के लिए ये ट्रांसलेट हो जाएगा टू रुपीज फोर्टी पैसा। तो शायद आपको लग रहा होगा कि मैंने आपको कहीं कंफ्यूज कर दिया है, तो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। अब देखिए, टोटल थ्री रुपीज सिक्सटी पैसा का dividend है। अब भूल जाइए कि कंपनी बोनस देने जा रही है, ठीक है। तो आपको समझ लीजिए आपके पास 100 शेयर थे, तो आइडियली 100 शेयर और तीन रुपया साठ पैसा, तो आपको ideally three three hundred sixty rupees मिलते हैं। Hundred into three point sixty, three rupees three hundred sixty आपको मिलते हैं। लेकिन बोनस के कारण चूंकि ये जो 100 शेयर है आपके पास फॉर एग्जाम्पल, तो आपको 50 शेयर एक्स्ट्रा मिलेंगे, तो आपके पास टोटल शेयर कितने हो जाएँगे, 150 शेयर हो जाएँगे, 150 शेयर। तो ये 150 शेयर हो जाएँगे, तो उसके कारण जो फाइनल अमाउंट जो है वो ट्रांसलेट हो जाएगी, या जो फाइनल अमाउंट जो है वो चेंज हो जाएगी दो रुपया चालीस पैसा में। तो आपको वही जो 360 मिलना था वो उतना ही मिलेगा, 360 ही मिलेगा, लेकिन चूँकि आपको बोनस के एक्स्ट्रा शेयर मिल रहे हैं तो यहाँ जो फाइनल जो नंबर है, अमाउंट जो है वो थोड़ा कम हो जा रहा है। तो कहीं पर भी उस हिसाब से आप कंफ्यूजन नहीं रखेगा। अभी भी फॉर एग्जाम्पल आपके पास लेट से अगर आपके पास 20 शेयर है तो 20 इंटू थ्री पॉइंट सिक्सटी जितने भी शेयर मिलने हैं, सेवेंटी टू रुपीज मिलने हैं, उतने ही आपको मिलेंगे। तो बस बोनस में शेयर आपको एक्स्ट्रा मिल जाएँगे और जो अमाउंट जो है उस हिसाब से कम हो जाएगी। तो मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा, इजीली समझ में आ रहा होगा। अब dividend पर एक और बात कर लेते हैं। 9 रुपए का ऑलरेडी प्री बोनस dividend दिया जा चुका है कंपनी की तरफ से, लेकिन रिकॉर्ड डेट और बाकी डेट बाद में आएगी, वो जैसे जैसे आती रहेगी हम आपको इन्फॉर्म करते रहेंगे।
अभी फिलहाल ऐसा लग रहा है डेटा के कारण कि बोनस पहले आएगा और जो dividend की जो डेट्स हैं वो बाद में आएगी, लेकिन इंफॉर्मेशन आती रहेगी, हम आपको बताते रहेंगे early फाइनेंशियल AZadi में। अब रेवेन्यू कैसा रहा है तो देखिए 5.23 लाख करोड़ का रेवेन्यू था एफ वाई ट्वेंटी वन, मतलब जो कोविड वाला साल था, और 7.39 लाख करोड़ का रेवेन्यू एफ वाई ट्वेंटी टू अभी जो है 2021 अप्रैल से 2022 मार्च। प्रॉफिट्स आप देख सकते हैं 21,762 करोड़ का था और अभी वो प्रॉफिट्स बढ़ के 25,726 करोड़ हो गए हैं। तो रेवेन्यू तो बढ़े हैं, बट ऐसा लग नहीं रहा है कि प्रॉफिट्स भी उत-, उस हिसाब से बढ़े हैं, कहीं ना कहीं मार्जिन को प्रेशर है। तो मार्जिन में जाएं उससे पहले दोस्तों जो ऑयल कंपनीज हैं उनको समझने का एक अलग तरीका होता है। इन सबको दोस्तों मैंने समझाया हुआ है फिनग्रेड के फ्री कोर्स में, जहां पर मैंने अलग-अलग इंडस्ट्री की एनालिसिस की है, आप उनको देख सकते हैं। और साथ में जो इनकम स्टेटमेंट है, बैलेंस शीट है, कैश फ्लो स्टेटमेंट है, और कैसे कोई बिगनर इन्वेस्टिंग को आराम से समझ सकते हैं, Fundamental एनालिसिस के साथ समझ सकते हैं, उन सब के बारे में मैंने कोर्स में बताया हुआ है, जिसकी लिंक आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों आप देख सकते हैं। बिल्कुल बिगनर्स के लिए ये कोर्स है। अब जो मैं आपको बता रहा था, यहां पर आप मार्जिन देखिए, पिछले साल रेवेन्यू भले ही ज्यादा हुआ है, मार्जिन्स भी ज्यादा थे 5.7%, जो कि ऑपरेटिंग मार्जिन अब घट के 4.8% हो गए हैं। सिमिलरली नेट प्रॉफिट मार्जिन 3.49% हो गया है, जो कि पिछले साल 4.18% था। तो मार्जिन गिरा है और बहुत हद तक इस साल एक्सपेक्टेड भी है। और एज ए Fundamental इन्वेस्टर हमारे लिए जरूरी भी है कि ट्रेंड्स को पकड़ना। तो ट्रेंड्स में आप बिल्कुल आप देख सकते हैं कि चूंकि ऑयल के प्राइस बढ़े हैं तो मार्जिन का प्रेशर बहुत हद तक एक्सपेक्टेड था और अब वो दिख भी रहा है, चाहे वो INDIAN OIL जो, जो, जो रिफाइनिंग और मार्केटिंग कंपनीज है वहां पर, या सिटी गैस जो कंपनीज है वहां पर वो दिख भी रहा है मार्जिन प्रेशर। उसके अलावा quarter फोर का रिजल्ट 2.09 लाख करोड़ रेवेन्यू, क्वार्टर थ्री में 2 लाख करोड़ का रेवेन्यू, लगभग दोनों बराबर ही रेवेन्यू है। पिछले साल 1.66 लाख करोड़ का रेवेन्यू था, तो रेवेन्यू बढ़ा है। अगर आप प्रॉफिट देखेंगे 7,089 करोड़ का प्रॉफिट्स है, जबकि क्वार्टर थ्री में 6,261 करोड़ का, तो प्रॉफिट्स तो क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़ा है, लेकिन आप देखिए प्रॉफिट्स पिछले साल ज्यादा था और इस साल कम है। भले ही पिछले साल आप देखिए रेवेन्यू जो थे कम थे, तो वही है मार्जिन्स की चीजें जिसकी वजह से मार्जिन कम हुआ है। तो results में इंपॉर्टेंट रहा बोनस और dividend, जिसके बारे में हमने डिटेल में बात की। वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा, और भी डिटेल्स आएंगी, लेटेस्ट टारगेट्स भी आएंगे INDIAN OIL के, और इन सबको हम आपके सामने लेकर आएंगे। धन्यवाद आपके टाइम के लिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, धन्यवाद।